जो लोग अपने के बहुत बड़ा हिंदू मान, तो इसमें जो मर गया सौ से ऊपर, ये जो हिंदू वाले सरकार हैं, हिंदू जो बना रहे हैं, क्या उन लोग को दस दस लाख रुपया मुआवजा मरने वाले मृतक के एक एक नौकरी दे रहे हैं? ये दे तो मैं समझूं असली हिंदू है। जितना जल्दी दस दस लाख रुपया पच पच लाख रुपया के चेक काटे, डर किस बात का है भाई? ऊपर में आप ही का राज, बोलने वाला नहीं, न ईडी जाएगा न सीबीआई जाएगा, नीचे में आप स्वयं हैं, पैसा के कोई कमी है नहीं। हो सकता है तो दस लाख से और बढ़ा के दीजिए, हो सकता है तो और परिवार लोग के बढ़ा के नौकरी दीजिए। और असली जो हिंदू कहने वाले, वो जो बाबा हैं, कहीं ना कहीं से इन लोग से जुड़े होंगे, बीजेपी वाले लोग से। क्या फांसी के सजा होगा बाबा पर? जो भगवान अपने कहते हैं, तब समझेंगे कि असली हिंदू हैं। जब फांसी के सूली पर चढ़ जाए बाबा, तब असली हिंदू है, नहीं तो ये हिंदू कहना बेकार। नीट जो है उसमें सीबीआई ईडी कहाँ पहुंच पाया कि ये कहीं ना कहीं भाजपा से जुड़ा हुआ है। लंबा गेम है इसमें, बहुत लंबा गेम। मोदी जी आश्वासन दिए थे आपका फसल का दुगना दाम मिलेगा, कब मिलेगा, कब मिलेगा, हम लोग इंतजार कर रहे हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं National Dastak, मैं हूं रंजय कुमार। संसद का सत्र चल रहा है और गहमा गहमी चल रही है। संसद से सड़क तक घमासान मचा हुआ है। कई सारे मुद्दे जो है देश में अभी चल रहे हैं और इन्हीं मुद्दों पे बात करने के लिए हमारे साथ हैं आरजेडी सांसद, जो कि बिहार के जहानाबाद के सांसद हैं, कद्दावर नेता हैं आरजेडी के, सुरेंद्र यादव जी। सर, आपका स्वागत हमारे चैनल।
बहुत धन्यवाद, बहुत बधाई आपको, चैनल को भी बहुत बहुत धन्यवाद, बधाई।
सर, कल इंडिया गठबंधन के नेता हैं राहुल गांधी, वो हिंदुओं को बदनाम कर रहे हैं, हिंदू को हिंसक कह रहे हैं, बीजेपी ऐसा कह रही है, क्या कहेंगे आप?
एक बात जान लीजिए, जहां से खानदान चला है राहुल गांधी का, तो हमको न लगता है कि उनको परिचय देने की आवश्यकता है नेहरू खानदान के बारे में। पूरे हिंदुस्तान के लोग जानते हैं, चाहे वो कोई भी धर्म कोई भी जाति के लोग, उस परिवार के बारे में। और जितना बड़ा त्याग किया है, मैं नहीं समझता हूँ कि बीजेपी में जितने सारे लीडर्स हैं ये त्याग किए होंगे। जितने धन संपत्ति था सारा लोग नेहरू परिवार हिंदुस्तान के दान कर दिया। आज अगर उनको घर से निकाल दिया जाए तो रहने के लिए कहीं जगह नहीं है, और उसको हिंदू विरोधी कहते हैं। हमारा कहना है कि जो लोग कहते हैं अपने के बहुत बड़ा हिंदू मानते हैं, तो जब हिंदू मानते हैं तो आज जो घटना घटा है बाबा जी का, तो जो बाबा जी के बहुत बड़ा घटना घटा, तो इसमें जो मर गया सौ से ऊपर, ये जो हिंदू वाले सरकार हैं, हिंदू जो बना रहे हैं, तो क्या उन लोग को दस दस लाख रुपया मुआवजा मरने वाले मृतक के, और एक एक नौकरी दे रहे हैं, क्योंकि वहाँ जोगी सरकार है, उत्तर प्रदेश में ये घटना घटा है। और जो घायल हुआ है उसको पाँच पाँच लाख रुपया परिवार के एक एक नौकरी दे रहे हैं। ये दे दे तो मैं समझूं कि असली हिंदू है, अन्यथा अपने के हिंदू मत कहे, क्योंकि मरने वाला टोटल हिंदू है। बाबा जी जहाँ गए थे दर्शन करने के लिए भगवान को, वो भी हिंदू भगवान है, हिंदू के भगवान थे, अपने को भगवान कह रहे थे। और वहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं, अच्छे आदमी, ईमानदार आदमी, बड़े अच्छे आदमी हैं। जोगी जी मेरे साथ नाइन्टी एट में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, हमसे अच्छा संबंध था उनसे। और विनोद खन्ना भी उस समय मेंबर ऑफ पार्लियामेंट था। तो जोगी जी और विनोद खन्ना, हम लोग तीनों अच्छे मित्र भी थे। वो अच्छा इंसान है, उनके प्रति हम काफ़ी भावुक रहते हैं, उनसे प्यार भी करते हैं, इज्जत भी करते हैं उनसे। तो जोगी जी हैं, वो भी बाबा हैं, तो जोगी जी की तो इसमें चट मंगनी पट ब्याह कर देना चाहिए। जितना जल्दी ज्वाइनिंग लेटर दें, जितना जल्दी दस दस लाख रुपया, पच पच लाख रुपया के चेक काटें। डर किस बात का है भाई? ऊपर में आप ही का राज, कोई बोलने वाला नहीं, न ईडी जाएगा न सीबीआई जाएगा, नीचे में आप स्वयं हैं, पैसा के कोई कमी है नहीं। हो सकता है तो दस लाख से और बढ़ा के दीजिए, हो सकता है तो और परिवार लोग के बढ़ा के नौकरी दीजिए। पर असली जो हिंदू कहने वाले, वो जो बाबा हैं, तो कहीं ना कहीं से इन लोग से जुड़े होंगे, बीजेपी वाले लोग से। तो कहाँ एकाएक भाग गए? कब तक वो अरेस्ट होंगे, कब तक पकड़ाएंगे? क्या उनको पकड़कर दंडित करेंगे? क्या फांसी के सजा होगा बाबा पर, जो भगवान अपने कहते हैं? तब समझेंगे कि असली हिंदू हैं। जब फांसी के सूली पर चढ़ जाए बाबा, तब असली हिंदू है, नहीं तो ये हिंदू कहना बेकार है, बेकार है। जो बोले हैं राहुल गांधी, उसके समर्थन में मैं हाथ उठाता हूं, मैं उसके साथ।
सर, अ, प्रधानमंत्री मोदी कह रहे हैं कि इंडिया गठबंधन के जो लोग हैं वो फर्जी जश्न मना रहे हैं, क्या कहेंगे आप इस बात पे? उन्हों-, उनकी सरकार भी नहीं बनी और फर-, जीत का फर्जी जश्न मना रहे हैं वो।
देखिए, एक बात जान लीजिए, कोई त्योहार आवे, छोटा या बड़ा, लोग मनाते हैं कि नहीं? अगर मनाते हैं तो हिंदू है, नहीं मनाते हैं तो आतंकवादी है।
तो फैसला आप कीजिए, आतंकवादी हैं नहीं मनाते हैं तब, हम मनाते हैं तो हिंदू हैं। तो भैया हिंदू बन के रहे तो कौन दिक्कत है?
नहीं, उनका कहना कि जो पार्टी ने जो जीत हार का अंतर है तो वो इंडिया गठबंधन के जो लोग हैं वो जीत का एक नकली जश्न मना रहे हैं, उनकी तो जीत हुई नहीं है उस तरह से, तो वो जीत एक फर्जी जीत है उनकी और उस पर वो अपनी एक जीत का जश्न मना रहे हैं सारे।
इसका जवाब वही लोग देंगे, जिस तरह से बात बोल रहे हैं ना, इसका जवाब उसी के पास, इसका जवाब मेरे पास नहीं है।
अच्छा, प्रधानमंत्री मोदी कहते हैं कि जो विपक्ष एक जिम्मेदारी होती है, लेकिन ये संसद को चलने नहीं दे रहे हैं, संसद में हमेशा व्यवधान डालते हैं। नीट को लेकर जब राहुल गांधी बोलते हैं तो माइक बंद कर दिया जाता है, ऐसा वो आरोप लगाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है। क्या कहेंगे आप?
देखिए, माइक इसलिए बंद कर दिया जा रहा है कि जितना मजबूती से राहुल गांधी नेता विरोधी दल अपनी बात को रखा और जो विरोध में जो सांसद में लोग हैं वो लोग भी अपनी बात को रखा, नीट को सारे लोग अपने अपने बात को रखा, पर नीट जो है उसमें सीबीआई ईडी कहाँ पहुँच पाया अभी, क्योंकि ये कहीं ना कहीं भाजपा से जुड़ा हुआ है। लंबा गेम है इसमें, बहुत लंबा गेम। तो लंबा गेम में कहीं जेल न हो जाए सारे लोग को, तो इसलिए न्यायालय पर छोड़ दिए कि न्यायालय के क्या फैसला होता है उसके बाद हम कदम उठाएं, इसलिए उसको बहस पर नहीं ला रहे।
सर, चुनाव के ठीक पहले किसान लोग आंदोलन कर रहे थे एमएसपी को लेके, अब आप लोग जो हैं एक मजबूत विपक्ष के रूप में हैं, तो किसानों के लिए आप लोग क्या सोच रहे हैं इस बार, किसानों को कैसे उनका हक दिलवाएंगे?
देखिए, उसका लड़ाई तो हम लोग लोकसभा में लड़ेंगे। लोकसभा में कोई मारामारी तो होता नहीं है, वहाँ तो बात से लड़ाई होता है, बात रखा जाता है, पॉइंट पर रखा जाता है। तो किसान के लिए हम लोग खड़े हैं एक पैर पर और उसका लड़ाई लड़ेंगे और मजबूती से लड़ेंगे और हटेंगे भी नहीं, और हक अधिकार की बात रखेंगे और हक अधिकार प्रयास करेंगे कि लड़के उसको दिला दें।
प्रधानमंत्री मोदी एक बात कहने कि संविधान के ऊपर जो है भ्रम फैला के इंडिया गठबंधन के लोग जो है और अभी भी भ्रम फैला रहे हैं कि हम संविधान पे कोई हमला करने वाले हैं या संविधान बदलने वाले हैं, क्या कहेंगे आप?
एक बात बताइए, ये तो कुछ कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। जब किसान आंदोलन हुआ तब तो बोल दिया कि आतंकवादी है, आतंकवादी है। तो कैसे लगता है कि जिसका बाल बच्चा, जो किसान का अपने बाल बच्चा को देश के सेवा में लगा दिया है, मिलिट्री में देश को सेवा करने के लिए, तो दूसरा किसान इतना पैदा करता है और फिर उस फसल को नुकसान हो जाता है तो सरकार उसका मुआवजा देता है क्या? मुआवजा तो नहीं देता है। सरकार एक ही चीज कहता है, ये सारे लोग आतंकवादी।
उनके बाल बच्चा बड़े बड़े पद पर नौकरी करता है और जो नौकरी नहीं करता वो किसान का काम अपना लेता है और अपना मेहनत मजदूरी से फसल पैदा करता है और उचित दाम नहीं मिलता है। मोदी जी आश्वासन दिए थे कि आपका फसल का दुगना दाम मिलेगा, ये कब मिलेगा, ये कब मिलेगा, हम लोग इंतजार कर रहे हैं। फसल भी कट के मार्केट में चला गया पर अभी तक दुगना दाम नहीं मिला, ये कब मिलेगा?
क्या लगता है सरकार किसानों की बात नहीं मान रही, एमएसपी को लेकर लगातार आंदोलन होते हैं, तो सरकार की क्या मानसिकता है अभी तक?
इसको क्या मानसिकता कहिएगा? जो रोड पर उन्होंने घेरा था कांटा तार से, कांटी से, दीवार से, अभी तो आंदोलन नहीं है, अभी भी आंदोलन है नहीं है, पर हटाया क्यों नहीं उसको, हटाया क्यों नहीं? इसका मतलब इसका मनसा वही है जो पहले था। एक किसान का सरकार कभी हो नहीं सकता, एक किसान का कभी सपोर्टर हो नहीं सकते, क्योंकि इनको मदद करने में बड़ा नुकसान हो जाएगा, बहुत भारी नुकसान हो जाएगा। क्योंकि इनकी गाड़ी कमाई का पैसा है ना, इनका गाड़ी कमाई का पैसा है।
किस तरह का नुकसान?
यहाँ बुलेट जहाज, बुलेट प्रूफ जहाज बन सकता है, बुलेट प्रूफ कार बन सकता है, अपने से सुरक्षित रह सकते हैं, हजारों हजार सेना को हम लगा सकते हैं अपने सुरक्षा में, और किसान को हम डबल लाभ नहीं दे सकते।
सर, चुनाव के समय पे सभी लोग जो हैं, सभी राजनीतिक दल, चाहे वो कोई भी हो, इंडिया गठबंधन हो या भाजपा हो, सभी लोग जो है बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की बात करते हैं, उनके सिद्धांतों की बात करते हैं और चुनाव जीतने के बाद हम देखते हैं कि किस तरह से नरेंद्र मोदी ने जो है संविधान को माथे से लगाया, लेकिन रातों रात तीन जून को संसद से उनकी मूर्ति हटा दी जाती है। क्या कहेंगे आप?
हटाने वाला हटा दिया, सरकार बदलेगा तो पुनः ला के स्थापित कर देंगे उसी जगह पर। महात्मा गांधी जी को भी और बाबा भीमराव अंबेडकर को भी, दोनों को स्थापित कर देंगे, ये मेरा वादा रहा।
एक तरफ संविधान को माथे से लगाते हैं और दूसरी तरफ वो जो है संसद के प्रांगण से जो है बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की मूर्ति हटा देते हैं।
देखिए, हमने कहा कि जैसी सरकार बदलेगा पुनः अपने स्थान पर चले आवे, बाबा साहब भी और बापू भी, महात्मा गांधी भी अपने स्थान पर चले आवे।
सर, आपने हमसे बात की, इसके लिए बहुत आपका शुक्रिया सर।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो आपने सुना सुरेंद्र यादव जी को, जो कि इंडिया गठबंधन और आरजेडी के बिहार से नेता हैं, कद्दावर नेता हैं और इन्होंने कई मुद्दों पे अपनी बात रखी है। क्या है आपकी राय इस पूरे बातचीत पे? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मैं रंजय कुमार, कैमरामैन श्रवण के साथ National Dastak. धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।